Hello friends, welcome to next section. यहाँ पे हम लोग बात करेंगे Joins की। तो हमारे Joins कितने टाइप के होते हैं, ठीक है, टाइप्स ऑफ Join, जिसमें हम लोग बात करेंगे इनर Join की, आउटर Join की, ठीक है, सेमी Join, एंटी Join, एक नए Joins हमारे स्पार्क में होते हैं। स्पार्क में जो बाकी तो ऐसे दोनों तो सीक्वल के Join है, इनर Join और आउटर Join, लेकिन जो हमारे स्पार्क में जो नए Join ऐड हुए हैं वो है सेमी Join और एंटी Join. इनकी मैं अलग से वीडियो बना सकता हूँ अगर आप चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बताना। मैं इसको भी कवर नहीं कर रहा, मैं अभी आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि Joins जो होते हैं वो क्यों यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, रीज़न क्या है, कैसे यूज़ होते हैं। इसके अंदर हम लोग बात करेंगे ब्रॉडकास्ट Join की, Sort Merge Join की, और हम लोग रियल वर्ल्ड एग्जांपल समझेंगे कि इनकी ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है। और अगर कभी-कभी आपने देखा होगा कि आउट ऑफ मेमोरी एरर आ जाता है या इंटरव्यूज़ में कभी सुना होगा, तो उनके पीछे रीज़न क्या होता है इनका आउट ऑफ मेमोरी एरर आने का रीज़न। चलिए फिर आए आ, समझते हैं इसको। तो पहली चीज़ अगर हम लोग बात करें रेस्टोरेंट की, जो हमने लास्ट टाइम बात करी थी, तो रेस्टोरेंट में हमने समझा था कि क्लस्टर मैनेजर क्या होता है, जो कि सीईओ होता है हमारे रेस्टोरेंट का। एग्जीक्यूटर्स क्या होते हैं, जिन्हें हम लोग शेफ़ बोलते हैं, जो खाना बनाते हैं। फिर हमारा ड्राइवर होता है, जो कि एक रेस्टोरेंट का मैनेजर होता है, जो कि पूरे रेस्टोरेंट को देखता है, ठीक है, प्रॉब्लम्स को जज करता है, रिजॉल्व करता है, ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट रेस्टोरेंट का देख रेख करता है, ठीक है, जो उसकी ड्यूटीज़ हैं। फिर हम लोग ने देखा था कोर्स के बारे में। कोर्स वो होते हैं जो कि शेफ़ के बर्नर्स, स्टोव्स, जिसमें वो खाना बनाता है। तो स्टार्ट करते हैं Joins की प्रॉब्लम से। Joins हम लोग ने देखे चार टाइप के होते हैं, ठीक है, वो आप कहीं पे भी गूगल करके चेक कर सकते हो कैसे होते हैं, क्या होते हैं, वो उतना बड़ा टॉपिक नहीं है। टॉपिक ये है कि उस Join से प्रॉब्लम्स क्या होती हैं और उनका सॉल्यूशंस क्या है। तो पहली चीज़ अगर हम लोग देखें Joins की प्रॉब्लम, हम लोग बताते हैं big data to big data, ठीक है। तो अगर स्पार्क की बात करूं तो हमारे दो टेबल्स जो कि बहुत बड़ी हैं, जिनमें मिलियंस ऑफ डेटा है, उनको अगर हम लोग ज्वाइन करेंगे तो इतनी तो मेमोरी है नहीं कि हमारा स्पार्क उसको होल्ड कर सके, राइट। अगर हम लोग ने मेमोरी अगर उतनी अच्छी तरह से सेटअप नहीं कर रखी है, हमें पता है डेटा बड़ा है, ठीक है, और उसको ज्वाइन कर रहे हैं, ज्वाइन भी अगर कार्टेशियन ज्वाइन कर दिया तो वो तो और भी बड़ा साइज़ हो जाएगा फाइल का, ठीक है। तो एक सोल्यूशन ये है, उसका सोल्यूशन ये निकल के आता है कि Sort Merge Join कर दें, अब ये Sort Merge Join होता क्या है और ये बिग टेबल्स बिग टेबल्स क्यों हो गई, कैसे हो गई, तो ये अभी हम लोग अभी समझेंगे एक रेस्टोरेंट के एग्जांपल से। दूसरा, अगर मैं स्पार्क की बात करूँ big data to small data problem, तो हो सकता है एक टेबल बड़ी है, एक टेबल बहुत ही छोटी है, ठीक है, उसको ज्वाइन करना हो, और ज्वाइन भी क्यों करना हो। ज्वाइन अगर हम लोगों ने लास्ट टाइम अगर आपको याद हो तो हमने देखा था ज्वाइंस होते हैं हमारे कॉम्बोज, रेस्टोरेंट के अंदर जो कॉम्बोज बनते हैं, जैसे मान लो कि बर्गर के साथ कोल्ड ड्रिंक, ठीक है, और बिरयानी के साथ खीर। तो हम लोग अभी ये वाला रिसेंट एग्जांपल लेंगे, बिरयानी के साथ खीर। तो अगर मैं उस एग्जांपल को अगर यहाँ पे डालूँ big data to big data problem के अंदर, तो समझ के चलो कि आप एक रेस्टोरेंट में बिरयानी खाने गए हो, बिरयानी को हम लोग एक डेटा फ्रेम मान लेते हैं, ठीक है। आपने साथ में ऑर्डर कर दिया खीर, जो कि एक दूसरा डेटा फ्रेम है। अब अगर इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे तो एक कॉम्बो बन जाएगा, ठीक है। अब आते हैं प्रॉब्लम्स में। प्रॉब्लम भाई ये है कि अब जो बिरयानी है, ठीक है, अब जो अपनी बिरयानी है ये हो सकता है पहले से प्रिपेयर्ड हो, क्योंकि बिरयानी बनाना अगर कोई भी ऑर्डर आ जाए, ठीक है, और शेफ़ से बोला जाए कि अब आपको बिरयानी बनानी है, तो भाई ये तो सबको पता है कि पाँच मिनट में तो कोई बिरयानी बन नहीं पाएगी, एटलीस्ट आधा एक घंटा लगेगा, और इतना टाइम तक कस्टमर के पास है नहीं कि वो वेट ही करता रहे एक घंटा, और ऐसे कई कस्टमर्स होंगे। तो कुछ चीज़ें हो सकती है प्रिपेयर्ड हो, ठीक है, शेफ़ ने पहले से ही बना रखी हो, बस उसको थोड़ा हीट करके और दे देगा कस्टमर को, तो जल्दी हो सकता है। दूसरी चीज़ प्रॉब्लम ये आ सकती है कि वो पहले से ही बनी ना हो, बिरयानी पहले से ही रेडी ना हो, तो उस समय बनाएगा, तो ये दूसरी प्रॉब्लम, क्योंकि टाइम कंज्यूमिंग है। तीसरी प्रॉब्लम है उसका रॉ मटेरियल ही रेडी ना हो बिरयानी बनाने का, मान लो बटर अवेलेबल ना हो, मान लो नमक अवेलेबल ना हो, राइस ही अवेलेबल ना हो, ठीक है, तो वो ज्वाइन तो हो ही नहीं पाएगा, और टाइम भी कंज्यूमिंग, अगर वो लाने जाए, वो सॉल्ट को ढूंढे, बटर को ढूंढे, तो भी बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, ठीक है। तो जॉइंस तो पूरा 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 दिन ले लेंगे ज्वाइन होने में, वो एक वो एक अच्छा सोल्यूशन नहीं है, ठीक है। तो वहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कैसे Sort Merge Join काम करता है और कौन हेल्प करता है उसको मर्ज और सॉर्ट और मर्ज करने में। दूसरी प्रॉब्लम आती है big data to small data. मान लो आपके पास बिरयानी तो रेडी है, लेकिन खीर का आधा प्रिपरेशन हो रखा है और आधा बचा हुआ है, तो अब कोई कस्टमर आएगा, ठीक है, तो मैनेजर तुरंत बोल सकता है कि आप बस पाँच मिनट वेट करो, दस मिनट वेट करो और आपके पास खाना पहुंच जाएगा। और मान लो बीच में मैनेजर ही ना हो, मैनेजर छुट्टी में है, तो शेफ़ के पास तो रेडी है, ठीक है, एक शेफ़ के पास रेडी है, दूसरे शेफ़ के पास खीर रेडी है, तो वो दोनों जा कर के मिल करके एक कॉम्बो बना करके वेटर को दे देंगे, ठीक है। तो अगर जिस समय ड्राइवर अवेलेबल होगा, मतलब रेस्टोरेंट का मैनेजर अवेलेबल होगा, उसको हम लोग बोल देंगे ब्रॉडकास्ट Join, वो हम लोग अच्छे से आगे समझेंगे। फिर तीसरी मैं बात करूँगा डेटा स्क्यूनेस की। अब डेटा स्क्यूनेस सबने सुना होगा क्या होता है। अगर मैं डेटा स्क्यूनेस की बात करूँ तो मैं आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ स्क्यूनेस के अंदर। स्क्यूनेस है बायस्ड, बायस मतलब ये तो राइट हो सकता है, लेफ्ट हो सकता है, ठीक है। Just like simple demand and supply. मान लो कि आपके पास बिरयानी की बिरयानी की डिमांड बहुत ज़्यादा आ जाती है, ठीक है, आपको कॉम्बो चाहिए, कॉम्बो बनाना है या कॉम्बो नहीं भी बनाना है, ठीक है। तो जब आपके पास रिक्वेस्ट पहुंची, मान लो सौ रिक्वेस्ट पहुंच गई कि बिरयानी की, और आपके पास सिर्फ पचास का ही खाना है, तो आपको पचास का बनाना पड़ेगा, लेकिन आपको कॉम्बो भी देना है साथ में खीर के साथ, वो खीर रेडी है, ठीक है, और बिरयानी रेडी नहीं है, ठीक है। और मान के चलो स्क्यूनेस आ गई कि आपके पास बिरयानी की डिमांड तो बहुत सारी आ गई, लेकिन खीर की डिमांड नहीं है, और खीर की डिमांड आ गई बट बिरयानी की नहीं है, ठीक है। तो ये डेटा स्क्यूनेस हो गया, राइट साइड या लेफ्ट साइड, ठीक है। अब इसमें Join करना थोड़ा डिफरेंट, थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है स्क्यूनेस, कि एक तरफ तो बहुत ज़्यादा डिमांड आ गई, दूसरी तरफ तो डिमांड है ही नहीं, ठीक है। तो जब डेटा स्क्यूनेस होती है तो उसको कैसे सॉर्ट आउट करते हैं वो हम लोग देखेंगे, क्योंकि शेफ़ तो बनाने वाले तो हो सकता है बिरयानी वाले, बिरयानी बनाने वाले कम ही हो, ठीक है, और कुछ को खीर बनानी आती है, कुछ को बिरयानी बनानी आती है, लेकिन अब रिक्वेस्ट तो सौ हज़ार पहुंच गई बिरयानी वालों की, तो मान लो चार शेफ़ बनाते थे पहले दस लोगों के लिए, अब वो हज़ार लोग के लिए चार शेफ़ तो बना नहीं पाएंगे, रिक्वेस्ट हम लोग, रिक्वेस्ट वो लोग सर्व ही नहीं कर पाएंगे उतनी, तब कैसे करेंगे। तो वो हो गया हमारा स्क्यूनेस का पार्ट, वो भी हम लोग आगे आके समझेंगे।
ठीक है, तो अभी बात करते हैं हम लोग, जब हमने बात करी बिरयानी की, फिर हमने बात करी खीर की, फिर और हमने बात करी डिमांड की, ठीक है, डेटा स्क्यूनेस जिसको बोला। तो स्टोरी को आगे लेके चलते हैं। जब डिमांड मान लो बहुत ज़्यादा आ गई बिरयानी की और चार लोग थे, पहले चार लोग बना रहे थे आराम से और अच्छे से रेस्टोरेंट चल रहा था। अब मान लो हज़ार रिक्वेस्ट आ गई बिरयानी की, ठीक है, तब क्या होगा? ये क्वेश्चन नोट कर लो, इसका आंसर मैं आगे दूंगा। Repartition और सॉल्टिंग जब पढ़ेंगे तब सीखेंगे उसमें, ठीक है। इसमें एक और प्रॉब्लम मैं आपको लेकर के आता हूँ कि जब मैं बात कर रहा था शेफ़ बिरयानी बना रहा है और हो सकता है वो आइटम्स ही अवेलेबल ना हो। मान लो कि एक आपको चिकन चाहिए, ठीक है, अगर आप चिकन बिरयानी बना रहे हो, आपको चिकन चाहिए, तो वो एक आउटलेट में तो अवेलेबल है और बाकी आउटलेट्स में है नहीं, तो आप क्या करोगे? तो आपको उस आउटलेट को कॉल करना पड़ेगा, आपको वेट करना पड़ेगा जब तक कि उस आउटलेट से आपका चिकन नहीं आ जाता इस रेस्टोरेंट में, तब तक आप अपना काम स्टार्ट नहीं कर सकते। वो एक बड़ी प्रॉब्लम है, वो एक और बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो जब भी हम लोग big data to big data की बात करेंगे तो हम लोग क्वांटिटी और प्रिपरेशन की बात करेंगे। क्वांटिटी मतलब वो टेबल कितनी बड़ी हो सकती है, वो बिरयानी कितनी कितनी बनानी है, कितनी क्वांटिटी में बनानी है, उसका प्रिपरेशन टाइम, जी ज़रूरी नहीं है कि वो पाँच मिनट में बन जाए, ठीक है, पाँच मिनट बनने के लिए उसमें सब कुछ रेडी होना पड़ेगा कि बस माइक्रोवेव में डाला और दे दिया। पॉसिबिलिटी ऐसी बहुत कम है। हो सकता है कि बिरयानी बनने में बहुत टाइम ले जाए, क्योंकि क्योंकि हमारे पास कुछ भी आइटम्स अवेलेबल नहीं हो सकता है किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में, ठीक है। फिर हम लोग बात करेंगे फिर हम लोग बात करेंगे ड्राइवर्स की। अब ड्राइवर का रोल कहाँ पे आता है, ठीक है, और वो एग्जीक्यूटर्स को कैसे बात करता है, क्योंकि उसका क्योंकि ड्राइवर का काम ही यही है कि जल्दी से जल्दी कस्टमर की रिक्वेस्ट सर्व हो सके, ठीक है। जो भी रेस्टोरेंट, जो भी कस्टमर ने मांगा है, मान लो कि उसने मांगा है चिकन बिरयानी और खीर, तो ड्राइवर का काम यही है कि वो जल्दी से जल्दी उस चीज़ को अवेलेबल कराए। लेकिन बैकग्राउंड में चीज़ें बहुत सारी हो सकती हैं जो कि हम लोग ने अभी डिस्कस करी कि कुछ भी आइटम अवेलेबल ना हो, ठीक है, उसको अवेलेबल कराना, ठीक है। और एग्जीक्यूटर्स अगर शेफ़ कम पड़ रहे हैं किसी काम को करने में तो उनको अलॉट कराना, तो ये सब ड्राइवर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर ड्राइवर ही अवेलेबल ना हो तो आप देख सकते हो कितना कैओस मच सकता है एक ही रेस्टोरेंट के अंदर। शेफ़ बस भाग रहे हैं क्योंकि सौ रिक्वेस्ट हैंडल करना इज़ नॉट ईजी, राइट। क्योंकि कुछ सामान हो सकता है कहीं और पे पड़ा हो, कुछ कहीं और पे पड़ा हो, ठीक है। और हो सकता है कुछ ऐसे कॉमन टूल्स हों, मान के चलो नाइफ़, ठीक है, नाइफ़ की ज़रूरत तो हर किसी को है, जो बिरयानी बना रहा है, जो खीर बना रहा है, बिरयानी में उसको प्याज भी काटने हैं, उसको टमाटर भी काटने हैं, ठीक है। और नाइफ़ मान लो मान लो अगर एक ही हो और खीर वाला तो वेट ही करता रह जाएगा क्योंकि उसको ड्राई फ्रूट्स काटने हैं, ठीक है। मान के चलो राइस, एक दूसरा एग्जांपल लेके चलो राइस, राइस तो बिरयानी में भी पड़ेगी, खीर में भी पड़ेगी, ठीक है। और खीर में अगर पड़ रही है तो अगर राइस कहीं पे एक जगह पे रखी हुई है तो, और सभी को चाहिए राइस, तो फिर तो वेटिंग टाइम तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, केओस मच जाएगा पूरा। वो लोग क्या करेंगे, राइस कहाँ से लाएंगे, पहले एक ने निकाली, फिर दूसरे ने निकाली, फिर तीसरे ने, तो ये लंबी सी लाइन बनती जा रही है, ठीक है। अब इस केओस को रोकना है क्योंकि ऐसे तो काम नहीं चल सकता कि रेस्टोरेंट में कस्टमर जो आएगा उसका इतना टाइम तो होगा नहीं कि वो वेट करता रह जाए, राइट। तो अगली बार वो आएगा ही नहीं, जो उसने ऑर्डर करा उसको टाइम पे ना मिले तो अगली बार वो आएगा ही नहीं क्योंकि उसको टाइम पे नहीं मिला। टेस्ट तो अलग बात है, पहले उसके लिए आइटम रेडी होना चाहिए, ठीक है। फिर हमने बात करी कि एक अब प्रॉब्लम्स हमने धीरे धीरे देखी कि क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं। प्रॉब्लम ये भी है कि चीज़ें अवेलेबल ना हो, राइस अवेलेबल ना हो, और अगर एक जगह रखी हुई है राइस तो उसको मल्टीपल अगर लोग एक्सेस करेंगे तो वेटिंग टाइम लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ड्राइवर उनकी हेल्प करेगा, वो कैसे हेल्प करेगा देखते हैं। तो पहली चीज़ हमने सीखी कि Sort Merge Join, जब ये सोल्यूशन है उस चीज़ के लिए जब बिग डेटा और बिग डेटा का Join हो रहा है, जब दो बड़ी फाइल्स, ठीक है, Join हो रही है, जब बिरयानी की रिक्वेस्ट ज़्यादा है और खीर की रिक्वेस्ट ज़्यादा है ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं कॉम्बो की, लोग को कॉम्बो चाहिए। अब हज़ार रिक्वेस्ट कॉम्बो की आ गई तो लोग को, तो उसमें शेफ़ को बिरयानी भी बनानी पड़ रही है और शेफ़ को खीर भी बनानी पड़ रही है, ठीक है।
तो उस केस में क्या होगा कि अब शेफ़ तो उतने ही हैं, शेफ़ के पास बर्नर्स तो उतने ही हैं, कोर्स तो उतने ही हैं शेफ़ के पास, तो जितनी ज़्यादा रिक्वेस्ट होगी उतना ज़्यादा वेटिंग टाइम बढ़ता रहेगा। और पीछे हम लोग ने देखा कि अगर ऐसी सिचुएशन होगी तो केओस मच जाएगा। केओस क्यों मच जाएगा? क्योंकि शेफ़ को आइटम्स भी कलेक्ट करने हैं, उसको बिरयानी बनाने के लिए पहले प्याज लाना है, राइस लाना है, ये सब लाना है, ठीक है, टमाटर लाने हैं, नाइफ़ लाना है, अब बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। पहले उसको एक जगह ला करके ये सब इकट्ठा करना पड़ेगा। और हो सकता है कुछ कॉमन टूल्स हों, कॉमन टूल्स मतलब नाइफ़ कि जैसे मैंने बात करी राइस की बात करी, सब कॉमन है, ठीक है, दो डिशेस के लिए कॉमन है। और वो एक जगह अगर रखे होंगे तो वो हर बार बेचारा वो राइस लेकर के आ रहा है, ठीक है, फिर उसको उबाल रहा है, और वही सेम काम बिरयानी के लिए भी हो रहा है। तो क्यों ना अगर ऐसा हो जाए कि बिरयानी और राइस की खीर के लिए एक ही जगह बॉयल होने लग जाए, ठीक है, राइस एक एक ही जगह बॉयल होने लग जाए, तो ये कितना अच्छा हो जाएगा, टाइम बच जाएगा खीर बनाने वाले के लिए भी और बिरयानी बनाने के लिए भी, ठीक है। तो यहाँ पे रोल आता है एक ड्राइवर का। ड्राइवर एक एग्जीक्यूटर्स, ड्राइवर और एग्जीक्यूटर्स कैसे कम्युनिकेट करते हैं। तो ड्राइवर जो कि एक रेस्टोरेंट मैनेजर है, वो गाइड करता है एग्जीक्यूटर्स को कि भाई अभी देखो रिक्वेस्ट ज़्यादा आ रही है बिरयानी की और खीर की अभी है नहीं, तो हम लोग काम करते हैं बिरयानी पे फोकस करते हैं, ठीक है। तो अब जब बिरयानी में ज़्यादा फोकस, अब दो ही शेफ़ खीर बनाएंगे, बाकी छः सात जो भी शेफ़ हैं वो बिरयानी बनाएंगे, ठीक है। और मान के चलेंगे अगर कोई आइटम अवेलेबल नहीं है तो ड्राइवर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा कि मैं तुम्हें अवेलेबल कराऊंगा, ठीक है। राइस की ज़रूरत है, ठीक है, तुम भी राइस लो और तुम भी राइस लो, और मैं एक काम करता हूँ एक जगह ही सबको बॉईल कर देता हूँ सारे राइस को। तो ये सारा काम हो गया मैनेजर का, एक ड्राइवर का, ठीक है। और इसमें क्या होता है, partitions are first sorted. Sorted अब ऐसे मान के चलो कि जो अपना ड्राइवर है, जो रेस्टोरेंट मैनेजर है, उसको पता है कि भाई राइस जो है बिरयानी वाले को भी चाहिए और खीर बनाने वाले को भी चाहिए, तो उसने एक सॉर्ट कर दिया, ठीक है, मेरे को अभी राइस की ज़रूरत है और इन दोनों की ज़रूरत है, तो मैंने नोट कर लिया है, ठीक है। एक पार्टीशन मैंने ये बना दिया है, एक इशू मैंने ये बना लिया है कि अब राइस मेरे को लाना है किसी न किसी तरीके से इन दोनों को प्रोवाइड करने के लिए। फिर दूसरा उसने पार्टीशन बनाया नाइफ़ का, क्योंकि नाइफ भी दोनों जगह ज़रूरत पड़ रही है, ड्राई फ्रूट काटने के लिए और टमाटर प्याज काटने के लिए। तो उसने दूसरा पार्टीशन बना दिया। तो उसने क्या करा, उसने चीज़ें सॉर्ट करना स्टार्ट कर दिया कि भाई मैं चीज़ें अरेंज कराऊंगा और पहले मैं समझ तो लूँ लेकिन ज़रूरत क्या क्या है इनकी, और क्या इन पार्टीशंस को एक जगह कंबाइन करके एक काम हो सकता है कि नहीं हो सकता, राइस अगर एक जगह बॉयल हो सकती है कि नहीं हो सकती, जिससे कि शेफ़ का खोजने में, मतलब जो राइस लाने में, ठीक है, टमाटर लाने में जो टाइम वेस्ट हो रहा है उसका, वो बच जाए, ठीक है। तो ये मिनिमाइज़ कर देता है data movement in the cluster, ठीक है। जैसे मैंने बताया नाइफ़ अवेलेबल कराना, और नाइफ़ हो सकता है उस स्टोर में अवेलेबल हो और दूसरे स्टोर में अवेलेबल हो, तो वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ड्राइवर ले लेता है कि भाई तुम अपना खाना बनाओ, मैं जो भी चीज़ तुम्हें चाहिए ला करके देता हूँ, और कहीं और से है तो उसे मंगा करके देता हूँ, ठीक है। तो अगर इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन को हम लोग बोलेंगे एक Sort Merge Join. तो उसने पहले सॉर्टिंग कर दी, फिर उनको कंबाइन करके एक जगह इकट्ठा कर दिया, एग्जीक्यूटर्स को बता दिया कि ये लो अपना सामान अब बनाओ, ठीक है। तो ये जैसे देखा पार्टीशन हो गया। अब नाइफ़ की बात करी हम लोग ने, तो प्याज काटने के लिए भी काम आ गया और ड्राई फ्रूट्स काटने के लिए भी काम आ गया, ठीक है। अब इसी कन्वर्सेशन को आगे लेकर के चलते हैं, आगे मान के चलते हैं ब्रॉडकास्ट Joins. अब भाई ये क्या चीज़ है ब्रॉडकास्ट? तो मान के चलो कि जो बिरयानी बनाने की रेसिपी थी और खीर बनाने की रेसिपी थी, ठीक है, ये तो कोई भी बना सकता है, बिरयानी कोई भी बना सकता है, खीर भी कोई बना सकता है, लेकिन स्पेसिफिक रेस्टोरेंट्स की एक इस रेसिपीज़ होती हैं, ठीक है, जो कि कोई कॉपी ना कर सके, और वो डिफरेंट आउटलेट्स में भी अवेलेबल होती हैं। कि अगर एक जैसे आप कोई कॉफ़ी मान के चलो तो उनका एक पर्टिकुलर आउटलेट होगा, पर्टिकुलर टेम्पलेट होगा कॉफ़ी बनाने का, ठीक है। तो अब रेसिपी बुक मान के चलो अब एक ही है, सौ रेस्टोरेंट खुले हुए हैं, उसमें हज़ारों शेफ़ काम कर रहे हैं, ठीक है। और मान के चलो रेस की रेसिपी बुक अगर एक ही है, एक ही जगह रखी हुई है, तो सोचो कितना केओस मच जाएगा, क्योंकि कस्टमर को तो खाना चाहिए टाइम पे, और रेसिपी की बुक अगर इतना टाइम अगर शेफ़ ढूंढने बैठ जाए, ठीक है, कि भाई बिरयानी की रेसिपी चाहिए मेरे को, और वो उतना उसका टाइम चला जाएगा, ठीक है। और सौ लोग अगर एक ही रेसिपी बुक में अगर देखने लग जाएंगे तो किसी का भी पर्पस सर्व नहीं हो पाएगा, राइट। क्योंकि किसी को हो सकता है बिरयानी की रेसिपी देखनी हो हज़ार शेफ़ को एक साथ एक ही बुक के अंदर, किसी को खीर की रेसिपी देखनी हो एक ही साथ एक ही बुक के अंदर, तो ये सब तो लाइन में मतलब लाइन कितनी लंबी हो जाएगी आप ये सोचो, क्योंकि एक बार में एक ही बंदा जा कर के रेसिपी बुक पढ़ सकता है, वो भी एक ही जगह, राइट। तो यहाँ पे रोल होता है ड्राइवर का। ड्राइवर बोलता है कि सामान की तरह मैं तुम्हें रेसिपी बुक भी ला करके दूंगा, तुम बस अपना खाना बनाओ। तो जिसको ज़रूरत है बिरयानी की, लो भाई बिरयानी की रेसिपी पकड़ो, जिसको ज़रूरत है खीर की, लो भाई खीर की रेसिपी पकड़ो। तो ड्राइवर सेंड कर देता है एग्जीक्यूटर्स को कि ये लो जो भी तुम्हें चाहिए, सबको उसकी कॉपी पार्ट देता है, ठीक है। अब एग्जीक्यूटर्स को या शेफ़ को कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है, वो लोग देखेंगे, रेसिपी देखेंगे अपनी उसी जगह और खाना बनाना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग ने दो बातें चीज़ें सीखी, big data to big data problem जिसको हमने जिसको हमने सॉल्व किया Sort Merge Join से। दूसरी चीज़ हमने सीखी big data to small data problem जिसको हमने ब्रॉडकास्ट Join से सॉल्व किया, ठीक है। अब हो सकता है बिग डेटा ब्रॉडकास्ट Join के अंदर जो बिग टेबल है और स्मॉल टेबल है, कभी-कभी स्मॉल टेबल भी बड़ी टेबल बन सकती है। वो कैसे? तो बात करते हैं, मान लो कि अब बिरयानी सबको कॉम्बो तो चाहिए, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि कॉम्बो सभी को चाहिए, किसी को खीर ज़्यादा चाहिए। तो अब एक तरफ डिमांड ज़्यादा आने लग गई खीर की। पहले तो वो छोटे छोटे में बन रही थी, आराम से बन रही थी, दो ही एग्जीक्यूटर्स या शेफ़ काफ़ी थे उसको बनाने के लिए। अब क्या हो गया, एकदम से डिमांड ज़्यादा आ गई खीर की, तो अब दो शेफ़ से वो बन नहीं पा रही है। अब उसको बनाने के लिए बहुत सारे शेफ़ चाहिए। अब क्या करेंगे, राइट? तो जो अपनी छोटी टेबल थी अब वो बड़ी टेबल बन गई। तो आप खुद सोचो कि पहले दस कस्टमर आकर के आपके रेस्टोरेंट में पूछते थे, खीर मांगते थे, ठीक है, खीर के ऑर्डर आते थे, पूरे दिन में दस के ऑर्डर आए खीर के, तो आपने उस हिसाब से प्लान कर रखा है कि भाई दो लोग मैंने रिज़र्व कर रखे हैं खीर बनाने के लिए, कि जब भी रिक्वेस्ट आएगी ये लोग दे देंगे, और छोटे से पतीले में काम हो जाता था। अब वही लोग, हज़ार लोग पर डे आ रहे हैं आपके पास, तो आप कहते छोटे पतीले से तो काम नहीं हो पाएगा, दो एग्जीक्यूटर से तो काम हो नहीं पाएगा। अब आपको चाहिए ज़्यादा एग्जीक्यूटर्स, ज़्यादा शेफ़, और उनको चाहिए, शेफ़ को चाहिए ज़्यादा बर्नर्स, ज़्यादा कोर्स उस खीर को प्रिपेयर करने के लिए।
ठीक है, और उतना ही फ्यूल ज़्यादा चाहिए, उतनी ही मेमोरी ज़्यादा चाहिए। तो अब दो सिनेरियो लेते हैं। पहला सिनेरियो लेते हैं कि आप बड़े, अब ज़्यादा खीर, ठीक है, अब आपको ज़्यादा खीर बनानी है तो आप एक ही बर्नर में बना रहे हो, एक बड़े से पतीले में आपके पास एक छोटा सा बर्नर है उसमें बना रहे हो, ठीक है, वो तो भाई पूरा दिन ले जाएगी, बन ही नहीं पाएगी, गर्म ही नहीं हो पाएगी, ठीक है, और कस्टमर के पास इतना टाइम तो है नहीं। अब दूसरा सिचुएशन आपको क्या लगता है, अब इसको सॉल्व करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। तो एक सॉल्यूशन जो मुझे समझ में आ रहा है वो क्या करेगा कि पार्टीशंस कर देगा, ठीक है। अब एक बर्नर में उसने एक पतीले में मान लो एक किलो अगर दस किलो अगर बननी थी खीर, तो अब एक एक किलो करके एक एक बर्नर में चढ़ी हुई है खीर, फाइन, दस बर्नर, ठीक है, एक एक पतीला, उसको बनाने के लिए एक एक एग्जीक्यूटर्स, या उन्हीं दस बनाने के लिए तीन चार एग्जीक्यूटर्स, तीन चार शेफ ही काफ़ी हैं, ठीक है। तो मान के चलो अगर मैं पांच शेफ है, ठीक है, और दस बर्नर्स हैं, दस बर्नर में एक एक खीर रखी हुई है, एक एक पतीला रखा हुआ है, इसमें खीर बन रही है, तो मतलब एक शेफ दो खीर को मैनेज कर रहा है, ठीक है, एक शेफ दो खीर को बना रहा है, मतलब एक शेफ के पास दो बर्नर्स पड़े हुए हैं, एक एग्जीक्यूटर के पास दो कोर्स पड़े हुए हैं। समझ में आ रही है बात? तो मैंने री तो मैंने पार्टीशन कर दिया, एक बड़े से पतीले को मैंने छोटे छोटे पतीले में बांट दिया, ठीक है, split large kheer to smaller kheer, ठीक है। अब ये कॉल कौन ले सकता है? स्प्लिट करने वाला, कि भाई मुझको एक एक किलो में ही बांटना है या दो किलो में ही, दो किलो का पतीला चाहिए उसको बनाने के लिए, ठीक है। मैं पार्टीशन जब कर रहा हूँ तो मैंने डिसाइड कर लिया भाई मेरे को दो, दो, दो किलो, दो किलो एक पतीले में रहेगी, दूसरा दो किलो दूसरे पतीले में रहेगा। तो डिसाइड कौन कर रहा है? अगर मैं यही काम अगर ड्राइवर को दे देता हूँ कि भाई रेस्टोरेंट के मैनेजर को तू बताएगा कि भाई तेरे को कितनी खीर, कितना एलोकेशन चाहिए इसको बनाने के लिए, एक बड़े से पतीले में जो खीर बन रही है, ठीक है, उसको अगर ब्रेक करना है मेरे को शेफ्स के, डिवाइडिंग अमंग द शेफ्स, ठीक है, वो करना है तो वो तू डिसाइड करेगा। तो उसको हम लोग बोलेंगे Repartition विद ब्रॉडकास्टिंग, ठीक है।
एक तो ये हो गया Repartition. अब Repartition दो तरीके से होता है, या तो मैं स्प्लिट कर दूं और या तो मैं करूं इस KeySalting. ठीक है, आप समझते हैं KeySalting क्या है। चलिए अब उसे एग्जांपल में लेके चलता हूँ आपको, बिरयानी और खीर बनाने वाली। ठीक है, अब मान के चलो खीर की क्वांटिटी ज़्यादा आ गई। एक सॉल्यूशन तो ये था कि मैंने बोल दिया लोगों को कि शेफ़ को कि भाई तू ये पकड़ एक किलो की खीर, ठीक है, अपने हिसाब से बना, रेसिपी देख करके। दूसरा एग्जीक्यूटिव को भी समझा दिया वही सेम चीज़, ठीक है, ड्राइवर ने जो भी कॉल लिया कैसे कैसे डिवाइड करना है उसका। दूसरा मैंने क्या किया कि मान के चलो मेरे को एक दस किलो की खीर बनानी थी, ठीक है, दस किलो की मेरे को खीर बनानी थी। तो मैंने देखा कि यार अब इसमें खीर बनाने में जो काम क्या क्या होता है, मैंने समझा उसको खीर बनाने का प्रोसेस कि भाई उसमें ड्राई फ्रूट्स काटने पड़ते हैं, ठीक है, चावल उबालने पड़ते हैं, चीनी लानी पड़ती है, चीनी डालनी पड़ती है, कितनी चीनी होगी वो सब रेसिपी बुक्स में देख करके। तो मैंने काम को डिवाइड कर दिया। काम, पहला काम मैंने कर दिया कि भाई अब दस किलो चावल ही उबलेंगे। अब जो मेरे पास छोटी छोटी मेमोरीज थी, छोटे छोटे बर्नर्स थे, मैंने उसको कन्वर्ट करके बड़ा बर्नर कर दिया, जिससे कि एटलीस्ट दस किलो के चावल उबल सके। और उस उबालने के लिए मैंने दो शेफ़ को बोल दिया कि अब तुम ये देखोगे, डिसाइड करोगे, देखते रहोगे कि जब तक चावल उबल ना जाते। दूसरे को मैंने टास्क दे दिया कि भाई दो चार लोग आओ और इसको क्या बोलते हैं, ड्राई फ्रूट जो पड़े हैं उनको काटने का काम तुम्हारा है, ठीक है। तीसरे को बोला कि भाई इसमें जो चीनी जितनी चाहिए क्वांटिटी की वो तू डिसाइड कर और वो तू डाल। ऐसे कर करके मैंने बहुत सारे टैगिंग कर दिया, ठीक है। और फिर जब सबने अपने काम कर दिया तो फिर मैंने उसका ज्वाइन कर दिया। तो ये होता है हमारा KeySalting। KeySalting की मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, आपको बताऊंगा कि कैसे हम लोग KeySalting करते हैं रियल स्पार्क के अंदर, ठीक है। तो आप जा करके इसको चेक कर सकते हो। मैंने जो ये सीखा है वो towards data science dot com के अंदर पूरा आर्टिकल अच्छा सा बना रखा है उन्होंने, the art of joining in Spark, ठीक है। उसको सर्च करो और उसको पढ़ो, और आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो उसको सब्सक्राइब करना। Thank you.